किसी गांव में एक पुराने किले का इतिहास था, जिसे सब भूतिया किला कहकर डरते थे। यह किला बहुत ही पुराना और बिखरा हुआ था। इसमें बहुत सारी कहानियां और राज छिपे हुए थे। गांव वालों के अनुसार उस किले में रात के समय अजीब अजीब आवाजें सुनाई देती थीं और कहानियों के मुताबिक वहां पर भूतिया साया भी दिखाई देता था। लोगों के लिए वहां जाना सच्ची बहादुरी की बात थी। एक बार की बात है, गांव के एक युवक का नाम राहुल था, जो बचपन से ही भूतों के प्रति अपनी रुचि रखता था। वह बहुत ही निरंतर भूतिया किले की तरफ आकर्षित होता था। उसके मन में खुद परिश्रम करके वह किले का रहस्य खोलने का इरादा था। एक रात, जब चांदनी रात थी, राहुल ने अपने दोस्त सुरेश के साथ किले का रास्ता चढ़ाया। वे रात के समय किले के बाहर पहुंचे और एक अजीब सी आवाज सुनी, कौन है? राहुल डर कर थम गए, लेकिन फिर अपनी बहादुरी जुटाई और बोले, मैं राहुल हूं, गांव का युवक। आवाज ने कहा, तुम यहां क्यों आए हो? राहुल ने अपना मकसद बताया कि वह किले का रहस्य सुलझाने का प्रयास कर रहा है। आवाज ने कहा, अच्छा, तुम मुझे सच्चे दिल से चाहते हो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। राहुल और सुरेश ने सहमी हुई बात की और आवाज ने उन्हें किले के अंदर ले जाने के लिए कुछ टास्क दी। वे टास्क को पूरा करके किले के अंदर पहुंचे। आवाज ने कहा, मैं तुम्हें वह राज देता हूं जो किले के अंदर छिपा हुआ है। राहुल सुरेश ने मिलकर वह राज खोज निकाला और गांव को यह बताया कि किले का भूतिया दर्पण जिसके जरिए आवाज आती थी, अब किला भयानक नहीं दिखता था और गांव वाले वहां पर सुकून से रह सकते थे। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि डर को पार करने के लिए बहादुरी की आवश्यकता होती है और कभी-कभी आवाजों के पीछे छिपे रहस्यों को हल करने के लिए हमें अपने डर को पार करना पड़ता है। नई कहानियों के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।